नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Singh Rashi,
राहु जो सुख समृद्धि के कारक, वो नक्षत्र परिवर्तन करने जा रहे हैं पूरे आठ महीने तक। जब वो नक्षत्र परिवर्तन कर शनि के नक्षत्र में आएंगे तब आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। ग्रहों का राशि परिवर्तन बहुत ज़रूरी भी है और इसके फल भी प्राप्त होते हैं। राहु को कलयुग का राजा कहा जाता है। राहु आपको सब कुछ दे सकता है और जब ये नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, अपने स्वामी शनिदेव के नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आएंगे, तब 19 मार्च 2025 तक यहीं पर रहेंगे। तब इसका प्रभाव क्या होगा, कौन से उपाय करके आप राहु के जो बुरे परिणाम है उससे बच पाएंगे, चलिए जानते हैं विस्तार से। देखिए, राहु मीन राशि में है और इसके पहले रेवती नक्षत्र में चल रहे थे। अब वो नक्षत्र परिवर्तन कर उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आ गए हैं। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र शनि का नक्षत्र है और मीन राशि में राहु का आना, मीन राशि देवगुरु बृहस्पति की राशि है, तो राहु यहाँ पर अच्छे परिणाम बहुत नहीं देते, लेकिन फिर भी राहु मीन राशि में बैठेंगे, शनि के नक्षत्र जो उनके स्वामी हैं उनमें वो प्रवेश कर चुके हैं उत्तरा भाद्रपद में, तब उतना बुरा परिणाम नहीं देगा। जैसा शनिदेव परिणाम देंगे राहु बिल्कुल वैसा ही फल देगा। इसमें शनिदेव कुंभ राशि में हैं और आपके लिए शनिदेव की स्थिति अभी अच्छी चल रही है, वक्री शनि चल रहे हैं, अच्छा फल दे रहे हैं और राहु भी बढ़िया परिणाम देंगे, क्योंकि राहु के स्वामी शनि है, वो जब शुभ फल देंगे तो राहु भी देगा। अब मीन राशि जल की राशि है, मछली उनका प्रतीक चिन्ह है। दो विपरीत तरफ देखने वाली, विपरीत दिशा में मुंह करके एक दूसरे के विपरीत रहने वाली जो मछलियां होती हैं वो मीन राशि में आती है, यानी कि कन्फ्यूजन, द्विस्वभाव। अब राहु मीन राशि में, राहु जो खुद कंफ्यूज हैं और कंफ्यूजन की राशि में आ गए हैं तो थोड़ा उथल पुथल तो देंगे। राहु अगर बढ़िया हो जाए तो व्यक्ति को राजा बना देता है, बुरे परिणाम नहीं देता। राहु अगर बढ़िया फल दे तो एकदम से आकाश की ऊंचाइयों पर पहुंचा देता है, लेकिन बुरा परिणाम दे तो भिखारी भी बना देता है। तो इसमें राहु आपको क्या देंगे, आज हम जानेंगे ही विस्तार से। अगर आपकी कुंडली में राहु की स्थिति ठीक है तो 100% ये स्थिति काम कर जाएगी और अगले सात आठ महीने तक धीरे धीरे ही सही पर तरक्की करते चले जाएंगे। अगर आप शनि से संबंधित काम करते हैं, अब शनिदेव का काम होता है भूमि के नीचे से निकलने वाली चीज़ों का, यानी माइनिंग, लोहा, कोयला, रत्न, ये सभी चीज़ें पेट्रोलियम का अगर काम होगा आपका है, तब राहु एक ऐसा ग्रह है जो इस समय आपको खूब सफलता देगा। राहु के बारे में कहा जाता है इनको पराजित करना बहुत कठिन होता है, राहु को हराना कठिन होता है, क्योंकि राहु दैत्यों के सेनापति हैं। चंद्रमा सूर्य पर जब ग्रहण लगाते हैं राहु, तो पूरे देवता क्या कोई भी नहीं रोक सकता और ये लगता ही रहता है। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि राहु कितने बलशाली हैं। तो राहु के चंगुल से ईश्वर भी नहीं बच सकते। ऐसे में चलिए जानते हैं कि देखिए, एक राहु और केतु एक ही शरीर के दो अंग हैं। राहु बहुत बलशाली है। राहु और केतु इंसान के बुद्धि को भ्रष्ट भी करता है। राहु मति भ्रम करता है, समझदार को बेवकूफ़ बनाता है, बेवकूफ़ को राजा बना सकता है। यानी आप कितने भी बुद्धिमान हैं, लेकिन अगर राहु आपका गलत थोड़ा भी अगर कुंडली में गलत स्थिति में आ जाए या गोचर में आ जाए, तो आप कितने भी बुद्धिमान हैं, आप एकदम से कोई डिसीजन नहीं ले पाएंगे और धरातल में आ जाएंगे। राहु के पास धन देने की ताकत है तो लेने की ताकत भी है, क्योंकि ज्योतिष में कहा गया है राहु धुआं है और धुआं को कोई रोक नहीं सकता, वो कहीं भी जा सकता है, कितना भी आप बंधन बांध लो, एक बार उठेगा तो फैलता जाएगा, बिल्कुल वैसा ही राहु है। तो राहु बढ़ाव है, राहु रुकने का नाम नहीं है। राहु एक ऐसा है जो देने पे आ जाए तो वो आपकी भूख मिटने नहीं देगा, थोड़ा और ये भूख आपके पास लगातार रहेगा। आप एक मांगेंगे एक करोड़ मिलेगा। राहु कुछ ऐसा ही करता है। राहु को प्रसन्न करने के लिए आप नीम का पत्ता नहाने के पानी में डालकर अगर नहाया करें तो राहु शुभ फल देने लगता है और अशुभ फल कम हो जाते हैं। या फिर शिवजी की उपासना करने से नियमित रूप से शिवलिंग पर जल अर्पित करें तो भी राहु शांत रहता है। तो जो उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है, इस नक्षत्र के बारे में कहा जाता है ये रहस्यमयी नक्षत्र है, क्योंकि ये शनि का नक्षत्र है, आध्यात्मिकता का नक्षत्र है। तो शनिदेव सफलता के कारक हैं। अभी शनिदेव वक्री चल रहे हैं। शनि शुभ हो तो खूब धन देते हैं, खूब सफलता देते हैं। और राहु का शनि से मिलना बढ़िया तो बहुत नहीं है, क्योंकि कुछ चीज़ें गड़बड़ भी होंगी। स्वामी के नक्षत्र में जाएंगे तो लाभ तो होंगे, लेकिन कुछ स्थितियां ऐसी बनेगी, थोड़ी मुश्किलें भी देंगी। अचानक से धन तो आएगा, क्योंकि अचानक ही देता है राहु, और नक्षत्र के स्वामी में जब जाएंगे तब यहाँ पर आप अगर गैस, ऑयल, मिनरल जैसी चीज़ों के कारोबार से जुड़े हैं तो आपको यहाँ पर लाभ तो देंगे। राहु मीन राशि यानी कि मछली की राशि, पानी की राशि, राहु के पास सिर है, धर नहीं है। तो संसार में बिना पैर वाले जितने भी जीव जंतु हैं यानी रेंगने वाले, वो सभी जीव जंतु का कारक राहु ही है। तो राहु का वास आपके आसपास कहाँ है ये आपको पता है। तो चलिए जानते हैं आपके ऊपर राहु का प्रभाव क्या रहेगा अगले आठ महीने तक। क्योंकि राहु जब उत्तराभाद्रपद नक्षत्र में आते हैं तो व्यक्ति को बातूनी बना देते हैं, दीवा स्वप्न दिखाने लगते हैं, थोड़ा आलस्य भी दे देते हैं। यानी बातें तो बहुत करेंगे पर जब करने की समय आएगा तब थोड़ा सा मतिभ्रम करा देंगे। तो आपके अंदर जो प्रवृत्ति है नकारात्मक, उनसे बचना होगा। इसीलिए आपको दिन की शुरुआत योगा, एक्सरसाइज और सकारात्मक सोच से करना होगा। ऐसे लोगों की संगति करें जो आपको मोटिवेट करते हैं। गलत उल्टी सीधी बातें अगर मन में चल रही है तो उस चीज़ों से आपको बाहर निकलना होगा, तब जाकर आपको लाभ होगा।
Singh Rashi वालों, सबसे पहले तो ये जान लें, जिन पर शिव जी की कृपा होती है या नीम का पत्ता पानी में डालकर नहाता है या नीम का पानी सेवन करता है, राहु उनसे शांत रहते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि आपके लिए कैसा रहेगा राहु का प्रभाव जब वो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में आएंगे तब। देखिए, राहु का यह नक्षत्र परिवर्तन आपकी राशि पर खासकर आठवें घर का राहु बड़ी हानि करवाता है। ये घर हानि का है, नुकसान का है। आठवें घर का राहु धननाश कराता है। आप अपनी बुद्धि के कारण या अपनी कुबुद्धि के कारण या बुद्धि का गलत प्रयोग करके गलत डिसीजन लेकर धन हानि कर सकते हैं। इसलिए पैसों का इन्वेस्टमेंट बहुत सोच समझ कर करिएगा, जल्दबाजी में कोई भी इन्वेस्टमेंट ना करें। किसी की कही सुनी बातों में आकर तो बिल्कुल भी नहीं, और ना ही किसी को उधार दें। कोई ऐसी चीज़ ना खरीदें जिसकी आवश्यकता नहीं है, दिखावे के चक्कर में बिल्कुल भी ना जाएं। राहु आपकी क्षमता से अधिक खर्चा करवा सकता है। तो इस समय आप जैसे आप होता है ना, छोटी सी चीज़ लेने लेने गए लेकिन बड़ा सा खर्चा करके चला है, तो इनसे बचिए। राहु यहाँ पर पैसा आपका फंसा देगा। तो गली गले की हड्डी ना बनने दें इन चीज़ों को, और नहीं तो भविष्य में इस डूबे हुए पैसे के कारण ज़्यादा परेशानी होगी। सोच समझ कर, हैसियत देखकर ही खर्च करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि राहु यहाँ आपको फालतू खर्चा करवाएगा। अब देखिए, इस समय खासकर बिना सोचे समझे शॉपिंग करना ये फिर टेंशन में डालेगा, गलत इन्वेस्टमेंट मुसीबत में डालेगा और शनि के नक्षत्र से गुजर रहे हैं राहु। शनि छठे भाव के स्वामी है, शत्रुओं में वृद्धि करवा सकता है, गुप्त शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। राहु आठवें में है, दोनों ही घर परेशान करने वाला है, तो आठवां छठा दोनों ही घर की परेशानी आपको यहाँ पर परेशान करेगी। पहले से कोई स्वास्थ्य में समस्या है तो दिक्कत देगी, धन हानि हो सकता है, पुराना केस खुल सकता है, तो यहाँ पर चीज़ों को संभालना होगा। वैवाहिक जीवन में छोटे मोटे कलह कलेश तकलीफ अशांति हो सकती है। परिवार का परिवार में वाद विवाद ना हो जाए, बीमारियों पर खर्च ना हो जाए, इन चीज़ों से आपको बचना होगा। तो उपाय शुरू से करें। रोज भगवान शिव को एक लोटा जल अर्पित करके ही दिन की शुरुआत करें। और अगर आप बेवकूफ़ बन भी गए हैं तो शॉर्टकट के चक्कर में मत पड़िएगा। पैसा कमाने के चक्कर में गलत तरीके अगर अपनाएंगे तो मुसीबत में पड़ जाएंगे। अपराध जैसी चीज़ों से दूर रहें। समाज विरोधी बातें तो बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो नुकसान सिर्फ आपका होगा। विश्वास अगर रखते हैं तो रिश्ता बढ़िया चलेगा। कुछ रिश्ते विश्वासघात आपके साथ करते भी दिखेंगे। दोस्त अच्छी सलाह नहीं देगा या देना, कुछ लोग आपको सलाह अच्छा भी देंगे तो आपको लगेगा वो दुश्मन है, यानी दिमाग को एकदम भ्रमित कर देगा राहु। ऐसा है राहु और ऐसा ही कुछ प्रभाव देगा। तो जो भी होगा अचानक होगा, नुकसान करवा रहा है अचानक, आप उपाय जरूर करें और ध्यान रखें तो अच्छा रहेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।